हेलो तो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं आपके साथ himanshukalura और आप देख रहे हो अपना यूट्यूब चैनल Pahadi Blogger, पहाड़ों की खूबसूरत वादियों के साथ। तो नए दिन के साथ नए ब्लॉग की भी शुरुआत कर देते हैं। आज मैं आया हूँ अपने पुराने वाले घर पे। नया दिन है लेकिन पुराना घर है, तो इस पुराने घर की आप हालत देख सकते हो। यहाँ आने में भी अब डर लगता है और इस घर को देख के कभी-कभी बहुत ज़्यादा दुख हो जाता है, क्योंकि हमारा बचपन, यानी जब मैं तीन, दो तीन साल का था तब मैं, तब हम यहीं रहते थे और अभी यहाँ हालत जो है ये पूरा खंडर पड़ चुका है। यहाँ की हालत आप देख लो, यहाँ आगे जाने में डर लगता है। यहाँ हमारे बहुत सारे खेत हैं छोटे-छोटे और, अ, बहुत सारे ऐसे पेड़ हैं फल वाले, आंवले वाले, आम वाले, आड़ू वाले, अमरूद वाले और तिमले और, और बहुत सारे हैं यहाँ, जैसे अखरोट और पपीता वगैरह। इधर बहुत सारा बगीचा था हमारा, लेकिन अभी यहाँ जाने में डर लग रहा है क्योंकि झाड़ियाँ काफ़ी है। और यही होता है अगर आप किसी घर की देख रेख ना करें और घर बंद पड़े और आप कहीं और शिफ्ट हो जाओ तो घर की हालत कुछ ऐसी हो जाती है जैसे कि ये, ये पुराने टाइम के लकड़ियों का आ, कुछ काम था इस घर पे, यानी लकड़ियों का भी था इस पे, पत्थर और लकड़ियों का मिक्स मकान था, जैसे कि आप ये देख सकते हो। फिलहाल ये खंडर पड़ चुका है, पूरा नीचे आ चुका है और यहाँ अभी रहने की कोई सुविधा है नहीं। फिलहाल ये वाला भी पुराना था, यहाँ पे इन्होंने ये नया डेवलप कर रखा है। फिलहाल ये पुराना यहाँ की एक झलक और एक झलक यहाँ की। अभी भी मुझे याद है इस पुराने घर पे यहाँ नीचे रसोई थी, बीच में थोड़ा सा आंगन था, यहाँ से सीढ़ी जाती थी और यहाँ से भी शॉर्टकट में एक सीढ़ी थी अंदर के लिए और ऊपर में एक त्योहार, अगर बोले जो पहाड़ी बंदा वो समझ जाएगा त्योहार क्या होता है। और लकड़ियों के जंगले थे, ऐसी रेलिंग थी और अंदर एक कमरा, बहुत अच्छा कमरा, यहीं से कनेक्ट था ये, इधर से रूम और इधर से पूरा कनेक्ट था वहां तक। और ये सभी चार पांच भाइयों का एक मकान था। तो यहाँ से बीच एंट्री गेट था, बीच की एक सीढ़ी थी और ये सबका अलग-अलग। तो यही होता है जब आप इसकी देखरेख ना करो तो ये सारा खंडर पड़ चुका है। जैसे कि आप ये देख सकते हो पूरा नीचे आ चुका है ये और दीमक वगैरह लग चुकी है, पत्थर भी गिर चुके हैं, ऊपर का ये सारा नीचे ढांचा आ चुका है। फिलहाल हमारा इस साइड है तो हमारा थोड़ा, क्योंकि हम यहीं रहते हैं घर में फ़िलहाल, तो ये अभी तक सेफ है और कोशिश करूँगा इसे बनाने की, क्योंकि ये भी इनकी तरह ढह ना जाए तो थोड़ा सा दिक्कत आती है। अगर आप पास में हो तो ये देख के बहुत ज़्यादा दुख लगता है। तो भविष्य में सोचूंगा इधर होम स्टे बनाने की, क्योंकि ये सड़क यहीं पे है, पानी यहीं पे है, बगीचा है यहाँ पे और काफ़ी सुंदर व्यू है यहाँ का। तो यहाँ पे, अ, सोचूंगा होम स्टे बनाने की, जैसे ये पुराना स्ट्रक्चर था उसी टाइप का बनाऊंगा इसको। और अभी बात चल रही है फ़िलहाल और क्या पता बहुत जल्दी बन जाइए और तब ये मकान आपको क्या पता होम स्टे के रूप में दिखाई दे, क्योंकि इसकी देख रेख भी हो जाएगी और मरम्मत भी हो जाएगी। इसी के ऊपर जस्ट सड़क है, पानी है, घर पे आता है और ये बगीचा है, यहाँ से खूबसूरत नज़ारा है। नीचे हमारा गांव है, पूरा सेरा नज़र आता है, मकान नज़र आते हैं, नीचे नदी है, पुल है, सामने हाईवे है। और यहाँ बहुत सारे ऐसे पेड़ हैं जो आपको प्रकृति का आनंद लेने में मजबूर कर दें। जैसे कि यहाँ बहुत सारे हमारे फल फ्रूट होते हैं, अभी भी लगे होंगे अगर मैं जाऊँ उस टाइप, क्योंकि उस तरफ झाड़ियाँ हैं तो थोड़ा सा बाघ का भी डर है और काफ़ी ज़्यादा ऐसे जंगली जानवरों का डर रहता है, क्योंकि झाड़ियाँ हैं, सांप वगैरह कहीं निकल जाए तो इस चीज़ का डर है। और फिलहाल ये मकान अभी खंडर की स्थिति में। तो मम्मी भी आई मेरे साथ, मम्मी थोड़ा सा यहाँ से झाड़ियाँ वगैरह साफ़ कर रही है, क्योंकि रास्ते चलने के लिए है नहीं और इन रास्तों में कैसे आवागमन हो तो इसलिए थोड़ा रास्ते बना दिए हैं। जैसे कि यहाँ अभी थोड़ा सा यहाँ से मम्मी ने झाड़ियाँ साफ़ की है, यहाँ से आने के लिए कोई रास्ता है नहीं, क्योंकि एक शॉर्ट रास्ता है, एक ये वाला रास्ता है, तो मम्मी झाड़ियाँ यहाँ साफ़ कर रही है। फिलहाल एक दिन टाइम मिले तो हम सब आएंगे इधर और थोड़ा सफाई कर लेंगे, क्योंकि यहाँ आने में थोड़ा सा डर भी लग ही जाता है, क्योंकि जब आपको इतनी ज़्यादा झाड़ियाँ यहाँ देखने को मिले और मकान झाड़ियों के बीच में कहीं गुम हो, तो यही नज़ारा होता है पहाड़ों का। कोई अगर मकान छोड़ के चले जाता है तो कुछ इस प्रकार से दिखाते हैं, दिखते हैं ये मकान। तो पलायन छोड़िए अब और घर की तरफ वापसी आ जाइए। ये छोटा सा संदेश उन पहाड़ी भाइयों के लिए जिन्होंने अपना मकान छोड़ दिया है, जैसे कि हमारे चाचा ताऊ लोगों ने भी छोड़ दिया है। तो ये छोटा सा संदेश उन सभी के लिए जिनकी पुरानी इमारतें, पुरानी भूमि, पुराने मकान और पुरानी धरोहर यहाँ है, अपनी देवभूमि है और आप छोड़ के नीचे चले गए हो, तो आप कभी कभी टाइम टाइम पर आ जाइए और घरों की मरम्मत कीजिए, देखभाल कीजिए, कहीं ऐसा ना हो कि समय से पहले वो खंडर बन जाए। तो इसी सब ब्लॉग की भी समाप्ति करते हैं। मिलता हूँ आपको किसी नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए tata, bye bye, take care.